हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नए प्लॉट का डिज़ाइन। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इस प्लॉट की डिटेल समझाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास प्लॉट का साइज़ है 30 फीट बाई 35 फीट, यानी कि 30 फीट प्लॉट की लंबाई है और 35 फीट प्लॉट की चौड़ाई है। और दोस्तों ये जो प्लॉट है वो नॉर्थ वेस्ट फेसिंग प्लॉट है, यानी कि इस प्लॉट के एक तो नॉर्थ में और एक वेस्ट में, दो साइड में रोड है और बाकी ईस्ट में और साउथ में पहले से ही कुछ घर बने हुए हैं, ठीक है। और दोस्तों ये जो प्लॉट है वो बेसिकली 1050 वर्ग फुट और 116.67 वर्ग गज का प्लॉट है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे बात करेंगे रिक्वायरमेंट्स की कि हमें इस प्लॉट में क्या-क्या डिज़ाइन करना है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहली रिक्वायरमेंट आती है कि हमें इस प्लॉट को 3BHK design करना है। 3BHK कैसे कैसे करना है, देखिए सबसे पहले हमें एक बेडरूम चाहिए जिसमें एक अलमारी और एक टॉयलेट भी अटैच होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमें एक बेडरूम और चाहिए जिसमें अलमारी अटैच होनी चाहिए। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हम टॉयलेट अटैच देंगे वो दोनों बेडरूम्स के लिए यूज़ में होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद एक ड्राइंग रूम चाहिए, एक lobby, kitchen, staircase basically outside में हमें देनी है। उसके बाद कॉमन टॉयलेट और एक कार पार्किंग भी हमें इस House Plan में डिजाइन करके देनी है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी मैं आपको इस प्लॉट का डिजाइन दिखाता हूं कि मैंने इस प्लॉट को इन रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग किस तरह से डिजाइन किया हुआ है। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि मैंने इस 30 फीट बाई 35 फीट के प्लॉट का 3BHK House Plan customer की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कुछ इस तरह से डिजाइन किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, अभी मैं आपको इस House Plan को समझाता हूँ। दोस्तों देखिए, सबसे पहले बात करेंगे इस House Plan के मेन गेट के बारे में, जो कि मैंने नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में दिया हुआ है, यानी कि वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग गेट बिल्कुल सही दिशा में है। तो दोस्तों देखिए, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में 9 फुट 9 इंच चौड़ा गेट का साइज है, ठीक है। जब आप इस गेट से घर में एंट्री करते हो तो सबसे पहले आपको मिलती है यहाँ पे स्टेयरकेस और पार्किंग। यहाँ पे स्टेयरकेस और पार्किंग का साइज देखिए, पूरा एरिया यहाँ पे 10 फुट बाई 16 फुट 9 इंच, यानी कि 10 फुट यहाँ से लेकर यहाँ तक है, 16 फुट 9 इंच की गहराई है इस पूरी पार्किंग की, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स स्टेयरकेस की अपडाक्शन आप यहाँ पे देख सकते हो, इस तरह से यहाँ पे आपकी अपडाक्शन होगी स्टेयरकेस की, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स स्टेयरकेस की फ्लाइट विड्थ का साइज हमने 3 फुट 3 इंच का यूज़ किया हुआ है, ठीक है। और अगर लैंडिंग की बात करें तो लैंडिंग का साइज है 3.5 फुट, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स राइजर और ट्रेड के बारे में बात करें तो राइजर यहाँ पे हमने 7 इंच का यूज़ किया हुआ है और ट्रेड का साइज हम 10 इंच का यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट फ्रेंड्स बात करेंगे अभी इस House Plan के मेन एंट्री के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस घर में मेन एंट्री होगी, यहाँ से मैंने 3.5 फुट चौड़ा एक डोर दिया हुआ है, ठीक है। इस डोर से आप घर में मेन एंट्री करते हो तो यहाँ पे आपको मिलती है लॉबी। लॉबी का साइज है 11 फुट 7.5 इंच बाई 8 फुट 7.5 इंच का नॉर्मल साइज है लॉबी के लिए। और ये लॉबी में मैंने यहाँ पे एक वॉश बेसिन लगाई हुई है, ठीक है। यहाँ पे लॉबी वाले लोग इस वॉश बेसिन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे किचन मिलते हैं। किचन का साइज है 6 फुट 8 इंच बाई 8 फुट 7.5 इंच का। और ये यहाँ पे मैंने एल शेप की 2 फुट चौड़ी स्लैब डाली हुई है किचन में, ठीक है। ये गैस है, ये सिंक है और ये यहाँ पे विंडो दी हुई है किचन में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस किचन से बाहर आते हो तो आप इस बेडरूम में आ जाते हो। इस बेडरूम का साइज हमें मिलता है 11 फुट 4 इंच बाई 12 फुट 6 इंच का, बहुत ही अच्छा साइज है बेडरूम के लिए। और ये यहाँ पे मैंने एक बड़ी विंडो दी हुई है इस बेडरूम में प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। ये अटैच अलमारी हो गई इस बेडरूम के लिए। और ये यहाँ पे मैंने एक 3.5 फुट चौड़ा डोर दिया हुआ है इस आउटर साइड से इस बेडरूम में आने जाने के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस बेडरूम से बाहर आते हो तो आप लॉबी में होते हुए आप यहाँ पे स्टोर में आ जाते हो। इस स्टोर का साइज हमें मिलता है 6 फुट बाई 4 फुट 7.5 इंच का, बहुत ही नॉर्मल साइज है स्टोर रूम के लिए, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स आप आते हो नेक्स्ट बेडरूम में। इस बेडरूम का साइज़ है बारह फुट डेढ़ इंच बाई ग्यारह फुट साढ़े सात इंच का, बहुत ही अच्छा साइज़ है बेडरूम के लिए। और ये यहाँ पे मैंने एक अटैच अलमारी भी दी हुई है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी बात करें इस बेडरूम के प्रॉपर वेंटिलेशन के बारे में, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो एक ओटीएस मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। इस ओटीएस का साइज़ है आठ फुट साढ़े चार इंच बाई चार फुट का। इस ओटीएस का क्या यूज़ है आप यहाँ पे समझिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक अटैच टॉयलेट बनाया हुआ है। इस टॉयलेट का साइज़ है आठ फुट बाई चार फुट का, बहुत ही बड़ा साइज़ है टॉयलेट के लिए। यहाँ पे वेंटिलेशन दिया हुआ है इस टॉयलेट में प्रॉपर रोशनी के लिए। यहाँ पे कमोड है, ये वॉश बेसिन है, ये शावर है, ठीक है। अभी समझिए फ्रेंड्स कि ये टॉयलेट जो होगा एक तो इस ड्राइंग रूम के लिए अटैच किया जाएगा और एक इस बेडरूम के लिए अटैच होगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने एक ड्राइंग रूम बनाया हुआ है। इस ड्राइंग रूम का साइज़ है हमारा बारह फीट बाई बारह फीट का। देखिए इस ड्राइंग रूम के लिए मैंने यहाँ पे एक इस नॉर्थ साइड से एक डोर दिया हुआ है ताकि अगर कोई अननोन पर्सन आए तो आप इसको यहाँ से इस ड्राइंग रूम में ला सकते हो इस डोर के द्वारा, ठीक है। और ये यहाँ पे मैंने एक विंडो दी हुई है इस ड्राइंग रूम में प्रॉपर रोशनी के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हमने कोई डोर नहीं लगाया हुआ है तो लॉबी में आने जाने के लिए आसानी से आप इस ड्राइंग रूम में आ जा सकते हो, लॉबी से ड्राइंग रूम में, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए लॉबी में मैंने यहाँ पे एक टॉयलेट और दिया हुआ है, ये कॉमन टॉयलेट है। इस कॉमन टॉयलेट का साइज है चार फीट बाई सात फीट तीन इंच का, बहुत ही अच्छा साइज है। यहाँ पे मैंने कमोड दिया हुआ है, ये वॉश बेसिन है, ये शावर है और ये यहाँ पे वेंटिलेशन है इस ओटीएस से प्रॉपर रोशनी के लिए इस बेडरूम में, ठीक है। और फ्रेंड्स अब यहाँ पे थोड़ा सा और समझिए, देखिए इस वेंटिलेशन का बहुत ही अच्छा यूज़ मैंने किया हुआ है। इस बेडरूम से इस टॉयलेट में जाने के लिए यहाँ पे डोर विंडो अटैच किए गए हैं, तो आप इस बेडरूम से इस डोर विंडो के द्वारा इस ओटीएस से होते हुए आप यहाँ पे टॉयलेट में जा सकते हो, ठीक है। इस ड्राइंग रूम से अगर इस टॉयलेट में बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये डोर दिया हुआ है, इस डोर से होते हुए आप इस टॉयलेट में जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करेंगे इस houseplan के टोटल डोर एंड विंडो के साइजेस के बारे में। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक डोर विंडो इंडेक्स बनाया हुआ है, तो इसे समझिए। इस houseplan में फ्रेंड्स जहाँ पे आपको डी मिलेगा वहाँ पे आपको डोर का साइज यूज़ करना है साढ़े तीन बाई साढ़े आठ फुट का। डी वन स्टोर रूम के लिए तीन फुट बाई साढ़े आठ फुट का। डी टू टॉयलेट के लिए ढाई फुट बाई सात फुट का डोर का साइज हम यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद डोर विंडो अटैच के बारे में बात करें, डोर विंडो अटैच यानी कहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये डोर विंडो अटैच मैंने दिया हुआ है। तो देखिए डोर का साइज यहाँ पे होगा दो फुट नौ इंच बाई साढ़े आठ फुट का और विंडो जो लगेगी वो एक फुट तीन इंच बाई छः फुट की विंडो होगी, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी विंडोज़ के बारे में बात करें तो देखिए इस houseplan में जहाँ पे आपको डब्लू मिलेगा वहाँ पे डब्लू का साइज होगा पाँच फुट बाई छः फुट, यानी कि पाँच फुट बाई छः फुट की विंडो हमारी लगेगी यहाँ पे इस बेडरूम में, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट विंडो होगी डब्लू वन, चार फुट बाई छः फुट की विंडो होगी। डब्लू टू तीन फुट बाई पाँच फुट की विंडो होगी जो ग्राउंड फ्लोर से साढ़े तीन फुट की हाइट पे लगेगी और ये डब्लू और W one window ground floor से ढाई फुट की हाइट पे लगेंगी, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स वेंटिलेशन का साइज हम यहाँ पे यूज़ करेंगे ढाई फुट बाई डेढ़ फुट का, ये ग्राउंड फ्लोर से सात फुट की हाइट पे लगेगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करेंगे इस houseplan के सभी कॉलम्स के बारे में। ये देखिए फ्रेंड्स जितनी भी ये ब्लैक डॉट है ये सभी कॉलम है और यहाँ पे मैंने दो टाइप के कॉलम यूज़ किए हुए हैं। आप यहाँ पे देख भी सकते हो सी वन, सी वन और ये सी है, तो आपका मैं कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूँ कि ये क्या चीज़ है। देखिए फ्रेंड्स, सी बेसिकली मैंने 9 इंच बाई 12 इंच की कॉलम को नाम दिया है, ठीक है। सी वन नौ इंच बाई नौ इंच की कॉलम को नाम दिया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स कहने का मतलब ये है कि इस houseplan में जहाँ पे आपको सी वन मिलेगा वो नौ बाई नौ की कॉलम होगी, जैसे ये सी वन है और ये सी वन है, ये सी वन है, ठीक है। बाकी जहाँ पे आपको सी मिलेगा वो 9 इंच बाई 12 इंच की कॉलम होगी, जैसे कि ये सी हो गया, ये सी हो गया। तो इस तरह की जहाँ पे आपको ये सी और सी वन मिलेगा तो वहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि कौन सी साइज़ का कॉलम आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी लास्ट बात करेंगे इस houseplan के टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के बारे में। फ्रेंड्स इस houseplan को बनाने में आपका टोटल 12 लाख से 13 लाख के अप्रोक्सीमेट खर्चा आएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप कि अभी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि इस 30 फीट बाई 35 फीट के प्लॉट का 3BHK House Plan parking के साथ में आपको किस तरह से डिजाइन करना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.